ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो कर्क के लिए यानी कि कैंसर के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि वीडियो है 20 से 26 मई 2024 के साप्ताहिक राशिफल के बारे में। मेरा साप्ताहिक राशिफल चंद्रमा की गति पर आधारित होता है। चंद्रमा एक ऐसे ग्रह हैं जो बहुत तेज़ भागते हैं, सवा दो से ढाई दिन में राशि बदल लेते हैं। तो बहुत स्वाभाविक है कि पूरे हफ्ते में जो कि सात दिन का होता है वो अलग अलग भावों में रहेंगे, राशियों में रहेंगे, ग्रहों के साथ दृष्टि योग युति संबंध बनाएंगे। तो इन सब चीज़ों का क्या प्रभाव आपके जीवन पर पड़ सकता है, यही आधार मेरे साप्ताहिक राशिफल का होता है। यदि आपकी लग्न राशि या चंद्र राशि कर्क है, पुनः समझाने की कोशिश करूंगा, अलग अलग राशिफल नहीं बन सकते। अगर आपकी लग्न राशि कर्क है या चंद्र राशि कर्क है, राशिफल यही रहेगा। ये आपके ऊपर है, आप कहाँ से ऑब्जर्व करना चाहते हैं। व्यक्तिगत तौर से मेरा मानना है कि लग्न राशि से देखेंगे तो ज़्यादा सटीकता बैठती है। अगर आपको नहीं पता लग्न राशि तो चंद्र राशि से भी देख सकते हैं। जहाँ से ज़्यादा आपको सटीकता बैठती है या रिलेटिबिलिटी रहती है वहाँ से ऑब्जर्व कर सकते हैं। व्यक्तिगत तौर पे मैंने बता दिया कि लग्न राशि से मेरे हिसाब से ज़्यादा बैठता है। तो शुरुआत करते हैं। चंद्रमा बीस तारीख को आपके चौथे भाव में यानी कि तुला में आ जाएंगे। ये होगा शाम के चार बजे और तेईस तारीख सुबह के तीन तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का चौथे भाव में आना बहुत श्रेष्ठ तो नहीं होता। लग्नेश है, यहाँ पे आके राजयोग बनाएंगे, दसवें घर को देखेंगे जहाँ बुध है जो आपके लिए तीसरे घर के स्वामी हैं और बारहवें घर के स्वामी हैं। जॉब चेंज करने का विचार कर रहे थे, बहुत अच्छा टाइम है। कार्यक्षेत्र में कुछ अच्छा भी हो सकता है, लेकिन चंद्रमा बुध को देख रहे हैं तो कार्यक्षेत्र में कम्युनिकेशन गैप हो सकते हैं। राजयोग बन रहा है चौथे भाव में, यानी कि प्रॉपर्टी या वाहन खरीदना चाह रहे थे, समय अच्छा है। लेकिन चंद्रमा यहाँ पे आते हैं तो बनता है कारको भावनाशय दोष, तो इमोशनल लेवल पर बहुत परेशान करेगा समय। केमद्रुम योग भी है और बुध की दृष्टि कंफ्यूज करती है, तो ये समय मानसिक तौर से बहुत संवेदनशील रहेगा। वैसे भी संवेदनशील लोग होते हैं। गुरु से छठे में है, शकट योग भी बन रहा है, कार्य डिले भी होंगे और उस डिले के कारण फ्रस्ट्रेशन का लेवल और बढ़ेगा। इसलिए अपने मानसिक सेहत पर बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। चंद्रमा मन के कारक होते हैं, इसलिए ज़्यादा चीज़ें वो मानसिक रूप पे ही डिनोट करते हैं। वो जहाँ पे जाते हैं उस भाव को उस प्रकार से एक्टिवेट कर देते हैं। इसलिए चौथा भाव इमोशंस का है, तो इमोशंस एक्टिवेट हो गए तो संवेदनशीलता बहुत रहेगी। किसी की बातों में बताइएगा, ज़्यादा परेशान मत होइएगा, अपने ऊपर विश्वास रखिएगा। नवांश कुंडली बताती है मानसिक रूप से इमोशनल लेवल पर बहुत संवेदनशील टाइम है। लोगों की बातें हर्ट कर जाएंगी, छोटी छोटी बातें हर्ट कर जाएंगी। दशमांश कार्य क्षेत्र में गलतियां हो सकती हैं। कलीग्स पर भरोसा रत्ती भर मत कीजिएगा। जहाँ तक बिजनेस की बात है, बहुत शुभ समय है, अचानक से बड़ा लाभ होगा। फैमिली बिजनेस करते हैं तो और लाभ होगा। Hospitality, food industry, human resource, immigration और लाभ होगा। लव लाइफ, लव लाइफ में पेशेंस की आवश्यकता है, थोड़ा सा पेशेंस दिखाना पड़ेगा। वैवाहिक जीवन, अगर प्रॉब्लम चल रही थी वो थोड़ा सा उनका निवारण प्राप्त हो सकता है। स्टूडेंट्स की जहाँ तक बात है ठीक है, लेकिन अपनी अंडरस्टैंडिंग बढ़ाइए, रिटेंशन पावर पर काम कीजिए। सेहत के हिसाब से कफ रोग, गले के रोग, छाती के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका नवम भाव बली है तो भाग्य का भरपूर साथ मिलेगा। तेईस तारीख सुबह के तीन बजे चंद्रमा आपके पंचम भाव में आ जाएंगे और नीच के हो जाएंगे, यानी कि वृश्चिक राशि में। और 25 तारीख सुबह के 11 बजे तक उनका गोचर यहीं पड़ेगा। चंद्रमा का पंचम भाव में आना बहुत अच्छा होता है, लेकिन यहाँ पर वो नीच के हो रहे हैं। केंद्र के स्वामी हैं, त्रिकोण में आ रहे हैं, राजयोग बनेगा, लक्ष्मी योग बनेगा, लेकिन नीच के हो रहे हैं। खैर, मैं नीच के ग्रह को बहुत बुरा नहीं मानता, स्पेशली आज के टाइम में मैं बता चुका हूँ कई लोगों को कि नीच का ग्रह कई बार बहुत पैसा देता है, आ, लेकिन कहीं ना कहीं तो नीचता दिखाएगा। तो यहाँ पे ये ओवर थिंकिंग का भाव है, तो ओवर थिंकिंग और नेगेटिव थिंकिंग बहुत हो जाएगी। यहाँ पर शनि की दृष्टि भी है तो ये भी विषदोष बना रहा है। तो यहाँ पर प्रॉब्लम क्या होगी कि ओवर थिंकिंग बहुत ज़्यादा रहेगी, गलत सोचेंगे, गड़बड़ चीज़ें सोचेंगे जिनका वास्तविकता से कोई लेना देना होगा ही नहीं। इसीलिए थोड़ा सा अपने मानसिक लेवल पर ध्यान दीजिएगा। अच्छी चीज़ लेकिन क्या है, गुरु से केंद्र में है, गजकेसरी योग, गुरु आपके भाग्य स्थान के स्वामी है, सूर्य से सप्तम में है, धन स्थान के स्वामी है सूर्य, सप्तम से देख रहे हैं, पूर्णिमा योग बन रहा है, बहुत शुभ है। शुक्र लाभेश है खुद और केंद्र भाव के स्वामी है, यहाँ पे देख रहे हैं, तो भौतिक रूप से बहुत बड़ा लाभ हो सकता है। घर में लाभ आ सकता है, आपके पास लाभ आ सकता है, बिजनेस में बहुत लाभ आ सकता है। लेकिन अगर मानसिक लेवल पर कंट्रोल नहीं हुआ तो लाभ की जो क्षमता है और उसकी जो वैल्यू है वो कम हो सकती है। नवमांश कुंडली ठीक है समय, बस अपने मानसिक लेवल पर ध्यान दीजिए। दशमांश कुंडली कार्यक्षेत्र थोड़ा सा असहाय महसूस करेंगे क्योंकि ऐसी चीज़ें हो सकती है जो आपको समझ नहीं आएंगी। बिजनेस में तो समय अच्छा है, लेकिन खर्चों पर नियंत्रण, लव लाइफ शांति बनाकर रखनी है, अपनी ऊर्जा पर नियंत्रण रखना है। वैवाहिक जीवन साथ में टाइम बिताइएगा, बैठकर बातचीत कीजिएगा। कभी-कभी आजकल जब मैरिड कपल थोड़े से बोल्ड हो जाते हैं, मतलब कि शादी को टाइम हो जाता है, तो साथ में एक दूसरे को टाइम नहीं देते और यही प्रॉब्लम दिख रही है। स्टूडेंट्स ग्लानि की भावना से भरे रहेंगे, जो नहीं कर पाए अचीव उसको लेकर परेशान रहेंगे। सेहत, हृदय संबंधित रोग, पेट के रोग, नसों के रोग। सर्वाष्टक आपका तीसरा भाव बली है, अचानक से यात्रा के योग आपके बन सकते हैं। 25 तारीख सुबह के 11 बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके छठे भाव में, यानी कि धनु में, और सप्ताह के अंत तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का छठे भाव में आना बहुत श्रेष्ठ तो नहीं होता, लेकिन हाँ कुछ अटके हुए कार्य पूर्ण हो सकते हैं। गुरु से पुनः आठवें में आ गया, यानी कि शकट योग फिर से बन गया, कुछ कार्य डिले हो सकते हैं। यहाँ पर चंद्रमा आपके लग्न के स्वामी है, तो उन पर प्रभाव थोड़ा ज़्यादा हो जाता है, तो अपनी फिजिकल और मेंटल सेहत का काफ़ी ध्यान रखिएगा। छठे के चंद्रमा एक चीज़ अच्छा करते हैं कि वो कभी-कभी अटके हुए कार्य पूर्ण कर देते हैं, तो हो सकता है कोई लीगल कार्य फंसा होता हो वो आपका यहाँ पे पूर्ण हो सकता है।
व्यर्थ की चिंताओं से अपने आप को दूर रखिएगा। चंद्रमा देखिए केमद्रुम योग में है, मैं बता चुका हूँ पिछले राशिफल में भी, पिछले सप्ताह के, कि केमद्रुम योग अभी बार बार बनेगा और लंबे टाइम के लिए, क्योंकि ग्रहों की अवस्था ही ऐसी है, सारे ग्रह यहाँ पे बैठे हुए हैं, तो जब भी चंद्रमा इनसे थोड़े से दूर जाएंगे तो केमद्रुम योग स्टार्ट हो जाएगा। इसलिए चंद्रमा की संवेदनशीलता ज़्यादा है और क्योंकि आपके लग्न के स्वामी है तो उनकी संवेदनशीलता और बढ़ जाती है आपके लिए। ज़्यादा बात मत कीजिएगा हफ्ते के अंतिम भाग में, क्योंकि ऐसा दिख रहा है कि कोई जानबूझकर बहस करेगा और आप उसमें पड़ जाएंगे और उसके कारण प्रॉब्लम भी बढ़ जाएगी। जहाँ तक नवमांश की बात है, ठीक है, अपने रुके हुए कार्य पूर्ण कर सकते हैं। दशमांश कुंडली बता रही है कार्य क्षेत्र में कार्यभार बढ़ेगा लेकिन अच्छा कार्य मिलेगा। बिजनेस बहुत शुभ समय है, स्पेशली अगर आप फूड इंडस्ट्री, हॉस्पिटैलिटी या सर्विस बेस्ड या दवाइयों से संबंधित कुछ कार्य करते हैं। लव लाइफ की जहाँ तक बात है, ठीक है सब कुछ, कोई प्रॉब्लम बड़ी नहीं दिख रही, लेकिन अगर कोई दिक्कत है तो बैठकर बातचीत कर लीजिएगा। ऐसा लग रहा है कोई टॉपिक है जो डिस्कस नहीं कर रहे, उसको बस जैसे कहते हैं ना कि बस टाले जा रहे हैं, उस पर काम कीजिएगा। वैवाहिक जीवन अच्छा नहीं है क्योंकि यहाँ पे आपको एक बर्डन सा लगेगा, आपको लगेगा कि क्यों मैं ये वैवाहिक जीवन झेल रहा हूँ या झेल रही हूँ। स्टूडेंट्स थोड़ा सा शांत रहिएगा, गुस्सा बहुत रहेगा, तनाव बहुत रहेगा। सेहत, पेट के रोग, नसों के रोग, गले के रोग, हड्डियों के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका छठा भाव अत्यंत बली है। एक ही कार्य बस कीजिएगा कि अपने दुश्मनों से थोड़ा सा बच के रहेगा, क्योंकि यहाँ पे मिलजुल कर कुछ लोग आपको तंग करने का प्रयास करेंगे। हाँ, छोटी मोटी चोट चपेट के भी योग है। आपके लिए उपाय स्वरूप ये है कि आपको शिव चालीसा और गौरी चालीसा दोनों का एक एक बार पाठ करना है। आशा करता हूँ वीडियो काम आएगा। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। अगली वीडियो में मिलूंगा, तब तक के लिए ओम नमः।